नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर। तो आज हमारी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सीरीज, ठीक है, आज उसका जो है पार्ट नंबर तीन है। ओके दोस्तों, ये जो हमारी AGRICULTURE MCQ सीरीज है, जैसे यूपी जो है ट्रिपल एस सी के अंदर टीए एग्ज़ाम जो है, STA एग्ज़ाम है, या छत्तीसगढ़ के अंदर जो आने वाला RHO एग्ज़ाम है, एएफओ है, या इसके अलावा AGRICULTURE TEACHER का एग्ज़ाम है, सभी एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर सारे क्वेश्चन को बहुत अच्छे से हम डिटेल सॉल्यूशन करेंगे, चारों ऑप्शन को, तो आपको बहुत ज़्यादा कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप UPSSSC TA की तैयारी कर रहे हैं तो आपका कोर्स जो है कंप्लीट रिकॉर्डेड कोर्स आप मात्र पाँच सौ निन्यानवे में ले सकते हैं, जिसमें रिकॉर्डेड है, बहुत हिंदी इंग्लिश मिलेंगी आपको, कंप्यूटर का भी मिलेगा इसके अंदर, एग्रीकल्चर प्लस कंप्यूटर, ठीक है, ट्वेंटी मॉक टेस्ट मिलेंगे, पीडीएफ, सारी चीज़ आपको मात्र पाँच सौ और एक ईयर की वैलिडिटी आपको मिलेगी। तो हमारी ये सफलता सीरीज 2.0 है, इसका हमारा लेक्चर नंबर, वैसे हमने दो क्लासेस पहले डाल दी, अब हम एक नई सीरीज चालू कर रहे हैं सफलता सीरीज 2.0, इसी नाम से सारी क्लासेस आएंगी, इसकी क्लास नंबर हमारी वन होगी, ठीक है। आप छत्तीसगढ़ की टेस्ट सीरीज ले सकते हैं, आईजी की भी, सीईटी की जो एंट्रेंस एग्जाम होता है, या छत्तीसगढ़ RHO की आप टेस्ट सीरीज परचेज कर सकते हैं। आने वाले जो एग्जाम है वहाँ पर आने वाला है उसकी टेस्ट सीरीज लॉन्च हो चुकी है, तो आप ये भी परचेज कर सकते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो पहला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, first hybrid rice developed, first hybrid rice variety was developed in, कि पहला जो हाइब्रिड राइस है सबसे पहले, ठीक है, किस देश ने डेवलप किया था। ये प्रश्न बहुत सरल है, आप सभी को शायद आंसर मालूम ही होगा कि सर चाइना जो है, चीन, ठीक है, चाइना के जो साइंटिस्ट है, ठीक है, कौन, Y L Ping, Yang Long Ping जो साइंटिस्ट है, इन्होंने पहली बार, है ना, देखो इन्होंने वाई एल पिंग नाम के जो साइंटिस्ट है, इन्होंने याद रखना नाइनटीन सेवेंटी के अंदर, है ना, कब, उन्नीस सौ सत्तर के अंदर फर्स्ट हाइब्रिड राइस बनाया। क्या बनाया, पहला, है ना, first hybrid rice, first hybrid rice उन्होंने बनाया। क्लियर, पहला फर्स्ट हाइब्रिड राइस उन्होंने बनाया। क्लियर, कौन ने बनाया, तो चाइना के साइंटिस्ट जिनका नाम था वाई एल पिंग, ठीक है। इन्होंने किस टेक्निक का यूज किया, तो याद रखना टेक्निक का सी एम एस, है ना, साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी टेक्निक का यूज किया। इन्होंने किस टेक्निक का यूज करके बनाया, तो साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी टेक्निक का यूज करके उन्होंने दुनिया में पहली बार संकर जो धान है, हाइब्रिड राइस है, वो बनाया, ठीक है। अभी जो सी एम एस लाइन है इसमें यूज किया उन्होंने, इसमें इन्होंने किस किस लाइन के बीच क्रॉस करा था, याद रखना ए एंड इंटू are, है ना, ए इंटू आर लाइन का क्रॉस करके इसको बनाया था। क्लियर, एग्जाम में पूछते हैं संकर धान की जो है, संकर धान जो है, ठीक है, किसकी आइसोलेशन डिस्टेंस कितनी होती है। एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि संकर धान की आइसोलेशन डिस्टेंस कितनी होती है। देखो संकर धान की जो आइसोलेशन डिस्टेंस होती है, याद रखना ये एग्जाम में पूछा जाता है आइसोलेशन डिस्टेंस, संकर धान की बात कर रहा हूं मैं, तो संकर धान की आइसोलेशन डिस्टेंस होती है टू हंड्रेड मीटर।
अगर सिंपल ऐसा पूछा प्रश्न, प्रश्न सिंपल इतना पूछा कि है ना धान की आइसोलेशन डिस्टेंस कितनी होती है फाउंडेशन सर्टिफाइड की, तो धान की आइसोलेशन डिस्टेंस है फाउंडेशन की पूछे चाहे सर्टिफाइड की पूछे तो आपको तीन मीटर बचाना है ना। अगर सिंपल ही पूछ रहे हैं कि राइस की जो है आइसोलेशन डिस्टेंस कितनी होती है, चाहे वो आपसे फाउंडेशन सीड का पूछे, ठीक है, isolation distance, clear, isolation distance चाहे आपसे फाउंडेशन का पूछे चाहे सर्टिफाइड का पूछे, आपको बताना है तीन मीटर। कितनी बताएंगे आप? तीन मीटर होती है। कितनी मीटर होती है? तीन मीटर। लेकिन हाइब्रिड का पूछा तब आपको बताना है दो सौ मीटर। चाइना के बाद India is the second country, China के बाद भारत वो दूसरा देश है जिसने हाइब्रिड राइस बनाया। चाइना के बाद जो है भारत दूसरा देश है, ठीक है। इंडिया क्या है? सेकंड कंट्री, याद रखना। चाइना के बाद इंडिया क्या है? सेकंड कंट्री है जिसने हाइब्रिड राइस बनाया। तो भारत के वैज्ञानिक जिनको हम फादर ऑफ हाइब्रिड राइस कहते हैं वो है ई ए सिद्दीकी, याद रखना, ई ए सिद्दीकी। भारत के जो है ना कौन है, तो भारत के हाइब्रिड राइस के फादर कौन है? ई ए सिद्दीकी हैं, जिन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे, याद रखना कब, नाइनटीन नाइन्टी फोर के अंदर भारत में पहली राइस हाइब्रिड वैरायटी C O R H one, ठीक है, कौन सी? C O R H one है ना, ये जो वैरायटी है सी ओ आर एच वन या फिर A P R H one है ना, A P R H one है, A P R H two है, ये जो वैरायटी बनाई, ठीक है। तो भारत जो है second country after the China जिसने संकर है ना क्या राइस जो है हाइब्रिड राइस संकर धान बनाया, तो इसी टेक्निक से बनाया। तो भारत के अंदर पहली जो वैरायटी थी जिसका नाम था C O R H one, Coimbatore rice hybrid one, बाद में इसका नाम बदल कर क्या गया था एम जी आर वन, ठीक है, बाद में इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया, एम जी आर वन कर दिया। तो ये पूरा हाइब्रिड राइस रिलेटेड आपको जानकारी मैंने आपको, हाइब्रिड राइस अलग है, सुपर राइस अलग है और गोल्डन राइस अलग है, तीनों कैटेगरी अलग अलग है ना। गोल्डन राइस अलग है, वो एक जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप है, सुपर राइस एक है ना इंप्रूव्ड वैरायटी है जो कि जी है ना जी एस खुश के द्वारा बनाई गई थी। चलिए आगे बढ़े हम, अगला प्रश्न आपके सामने है, which one of the following is known as the wood sugar. इनमें से किसे हम ना लकड़ी जो है वुड शुगर, ठीक है ना, वुड शुगर मतलब कास्ट, लकड़ियों के अंदर कौन सी शुगर पाई जाती है, ठीक है, इनमें से कौन सी शर्करा जो है वुड शुगर जो कहते हैं लकड़ियों के अंदर पाई जाती है। देखो वुड शुगर किसे कहते हैं, याद रखना, इसका करेक्ट आंसर है जाइलोज। कौन सी है? जाइलोज है, याद रखना। जाइलोज जो है किसके अंदर पाई जाती है? कास्ट के अंदर पाई जाती है, वुड के अंदर पाई जाती है। जाइलोज किस प्रकार की है? जाइलोज एक प्रकार का मोनोसैकेराइड है। जाइलोज क्या है? एक प्रकार का मोनोसैकेराइड है। और याद रखना पेंटोज शुगर है, C five H ten O five, ये पेंटोज शुगर है ना, मोनोसैकेराइड है। और याद रखना पेंटोज शुगर है, पांच कार्बन वाली, क्लियर। जाइलोज कौन सी है? पांच कार्बन वाली है। अरेबिनेज भी पेंटोज शुगर है, याद रखना ये भी पांच कार्बन वाली है, ये दोनों पांच कार्बन वाली है। मैनोज याद रखना ये हेक्सोज है, छह कार्बन वाली है ना, मैनोज है C six H twelve O six, ये हेक्सोज है ना, छह कार्बन वाली है। ग्लूकोज को आप जानती हैं, ग्लूकोज हेक्सोज शुगर है, ये भी छह कार्बन की है, ठीक है, ये भी क्या है, हेक्सोज शुगर है ना। तो आपको ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, मैनोज है, ये क्या होती है, सब छह कार्बन वाली होती है। जबकि अरेबिनो जाइलोज दोनों क्या होती है, याद रखना, अरेबिलो जाइलो दोनों पांच कार्बन, जैसे पा-, पांच कार्बन की और कोई शुगर, जैसे राइबोज शुगर होती है पांच कार्बन की, डीऑक्सी राइबोज शुगर पांच कार्बन, ये पेंटोज शुगर है, ये हेक्सोज शुगर होती है।
अगला प्रश्न की तरफ चलें। अगला प्रश्न आपके सामने, vertical section of plough influence. देखो वर्टिकल सेक्शन जो होता है प्लो का, वो क्या करता है, तो जो गहराई है ना, जैसे जो पंजा शेयर जाएगा जमीन में, शेयर आगे वाला, ठीक है, हिस्सा, इसकी गहराई को बढ़ाता है ना। तो वर्टिकल प्लो क्या करता है, डेप्थ ऑफ कट, याद रखना क्या करता है, तो डेप्थ ऑफ कट, ठीक है, तो कट की गहराई को बढ़ाता है। देखो वर्टिकल सेक्शन है क्या, आप इसकी है ना इस डायग्राम को देखें, वर्टिकल सेक्शन अपन समझते हैं। देखो ये पीछे वाला हिस्सा, आगे वाला हिस्सा क्या है, शेयर, ये आगे वाला हिस्सा क्या होता है यहाँ पर, ये है ना जो जमीन में जाएगा, ठीक है, मोल्ड बोल्ड प्लो जो एमबी प्लो होता है उसका आगे वाला हिस्सा जो कि जमीन के अंदर पेनिट्रेट करेगा, मिट्टी जो हम चलाएंगे है ना, तो आगे वाला हिस्सा क्या होता है, शेयर, ठीक है, ये आगे वाला हिस्सा है शेयर। यहाँ बॉटम में सपोर्ट करने के लिए लगा होता है लैंड्स, है ना, यहाँ पर क्या लगा होता है, लैंड साइड, ये जो सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर क्या लगा हुआ है, ये जो है यहाँ पर लगा हुआ है लोहे का एक पट्टी होती है, ठीक है, जैसे हम क्या होते हैं लैंड साइड, क्लियर। तो इन दोनों का बीच, इन दोनों का जो पॉइंट है जहां पर ये दोनों मिलते हैं, लैंड साइड और कौन कौन, शेयर, लैंड साइड और शेयर जहां पर जो मिलते हैं, यहाँ पर याद रखना इस जगह पे, इस जगह पर ये दोनों मिलते हैं, तो इस जगह पर क्या बनती है, एक कट बनता है यहाँ, जहाँ पर ये मिलते हैं दोनों, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, ये दोनों जहाँ पर मिलेंगे, यहाँ पर देखो लैंड साइड और किसके बीच, लैंड साइड और शेयर जहाँ पर आपस में मिलते हैं, जो पॉइंट होता है यहाँ पर एक तीन से लेकर पाँच एम एम की ये, ये जगह होती है, ठीक है, ये इसे हम कहते हैं वर्टिकल सेक्शन, यही वर्टिकल सेक्शन है, ये वाला, ये वाला जो एरिया होता है इन दोनों के, है ना, तो इसे हम वर्टिकल सेक्शन कहते हैं। जब हल चलता है तो किसमें हेल्प करता है, ये इसको गहराई में ले जाता है। तो देखो it is the vertical section क्या है कि it is the vertical section distance from the ground measured at the joining point of shear and land side. तो ग्राउंड से मेजर करते हैं ना, की वजह यहाँ पर ग्राउंड से लेकर और ऊपर तक जहां पर लैंड जो है साइड और शेयर आपस में पॉइंट है ना मैच करते हैं, तो ग्राउंड से लेकर ऊपर की जो डिस्टेंस है, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलते हैं vertical section. It helps to plough, क्या करता है देखो ये हल को है ना, क्या लिखा है, it helps to plough penetrate to है ना, plough to penetrate into the soil, मतलब गहराई में, ठीक है, क्या करेगा इसको है ना आगे वाले हिस्से को गहराई में ले जाने में मदद करता है, ठीक है, टू हेल्प टू, ठीक है, प्रॉपर डेप्थ लिखा है ना कि हल को है जमीन के अंदर पेनिट्रेट कराने में, अंदर घुसाने में मदद करेगा, जिससे जो कट की गहराई बढ़ती है। It is generally three to five M M, याद रखना three to five M M का ये वर्टिकल सेक्शन होता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए आप, national institute of disaster management, national institute of disaster management कहाँ है? तो national institute of disaster management is located कहाँ पर है? तो याद रखना भोपाल के अंदर। National institute of disaster management कहाँ पर है? भोपाल में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है पांचवा नंबर का, a variety was developed, a variety was developed mixing the seeds of various phenotypically outstanding line possessing similarities for various characteristic school.
कि हमने एक वैरायटी बनाई बनाई है जिसमें बहुत सारे फिनोटिपिकली सिमिलर लाइंस के आपस में सीड को मिक्स किया है। ऐसे बहुत सारी लाइंस जो कि आपस में फिनोटिपिकली सिमिलर थी, साइज है, हाइट है, कलर है, तो इनके ऐसी लाइंस को आपस में मिलाकर हमने जो बीज सीड्स वैरायटी बनाते हैं उसे हम कहते हैं, याद रखना, उसे हम कहते हैं कंपोजिट वैरायटी। याद रखना, कंपोजिट मतलब क्या होता है कि बहुत सारी ऐसी लाइंस जो आपस में फिनोटिपिकली सिमिलर होती है, मतलब हाइट में, साइज में, कलर में, ठीक है, उन सबके जो है वैरायटी जो है लाइंस हैं उनके बीच को आपस में मिक्स करके क्या बनाते हैं, कंपोजिट। जबकि सिंथेटिक वैरायटी क्या होती है कि बहुत सारे इनब्रीड्स जिनका जीसीए बहुत अच्छा होता है, बहुत सारे इनब्रीड जिनका जीसीए बहुत अच्छा होता है, जनरल कंबाइनिंग एबिलिटी, उनके बीच आपस में क्रॉस कराते हैं। क्रॉस कराने के बाद जो सीड्स हमको मिलता है तो उनको इक्वल क्वांटिटी में हम मिक्स करते हैं, उससे जो वैरायटी बनती है उसको हम सिंथेटिक वैरायटी। तो सिंथेटिक वैरायटी की डेफिनेशन याद रखना, अगर इस ऐसी डेफिनेशन में आपको याद नहीं हो रही तो आप ढूंढना, इनब्रीड लगाओ और जीसीए लगाओ, पूरी लाइन में कहीं इनब्रीड जीसीए शब्द लिखे हो तो समझ लेना सिंथेटिक की बात कर रहा है, और ये लिखा है कि फिनोटिपिकली सिमिलर बात कर रहा है तो समझ लेना कंपोजिट की बात कर रहा है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न बात करते हैं, मैन मेड हाइब्रिड, इनमें से कौन सा मैन मेड हाइब्रिड है? तो देखो फर्स्ट मैन मेड हाइब्रिड कौन सा, स्ट्रॉबेरी। यस, स्ट्रॉबेरी क्या है, तो आंसर है मैन मेड। देखो पाइनएप्पल मैन मेड हाइब्रिड नहीं, पाइनएप्पल क्या है, तो आंसर है देखो अनानास कोमोसस है ना, ये तो भाई प्लांट है, जनरल डिप्लोइड प्लांट होता है, से टू एन बराबर क्या है फिफ्टी, क्लियर। ये तो नॉर्मल प्लांट है। कैम प्लांट होता है कि इंपॉर्टेंट क्या है, ये कैम प्लांट है। लेकिन स्ट्रॉबेरी जो है, कल्टीवेटेड स्ट्रॉबेरी क्या है, मैन मेड हाइब्रिड है। कल्टीवेटेड स्ट्रॉबेरी जो होती है ना, कल्टीवेटेड याद रखना, कल्टीवेटेड स्ट्रॉबेरी, कौन, कल्टीवेटेड स्ट्रॉबेरी जो होती है क्या होती है, मैन मेड हाइब्रिड है। कल्टीवेटेड स्ट्रॉबेरी क्या है, मैन मेड हाइब्रिड है, ठीक है ना, याद रखना यह मैन मेड हाइब्रिड, कैसी है, मैन मेड हाइब्रिड है। ओके, चलिए अब ये मैन मेड हाइब्रिड हो गई, ठीक है। इसका साइंटिफिक नेम क्या है, इसका साइंटिफिक नेम है फ्रेगेरिया, ठीक है ना, फ्रेगेरिया, ठीक है, अनानास, ठीक है ना, अनानासा है ना, फ्रेगेरिया अनानासा, ठीक है। अब देखो ये जो है ये किस किस के बीच क्रॉस करके बनाया गया है, ठीक है, ये बनाया गया फ्रेगेरिया, एक तो याद रखना चिलोनेंसिस है ना, फ्रेगेरिया चिलोनेंसिस का क्रॉस है फ्रेगेरिया, याद रखना फ्रेगेरिया वर्जीनियाना, इन दोनों के बीच क्रॉस करके इसको बनाया गया। तो आपसे कभी पूछे फ्रेगेरिया अनानासा जो है कि मतलब हमारी स्ट्रॉबेरी है फ्रेगेरिया चलो है ना चिलोनेंसिस और फ्रेगेरिया वर्जीनिया के बीच क्रॉस करके, तो याद रखना ये जो है क्या है मोस्ट इंपोर्टेंट, कई एग्जाम से पूछा गया है, ये डिप्लोड है, टेट्राप्लोड है, हेक्साप्लोड, ये है एलो हेक्साप्लोड है ना, याद रखना एलो ऑक्टाप्लोड, सॉरी है ना, एलो ऑक्टाप्लोड है, क्या है याद रखना, कल्टीवेटेड स्ट्रॉबेरी क्या होती है, एलो ऑक्टाप्लोड होती है, ठीक है। तो याद रखना ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मैन मेड हाइब्रिड। चिली तो आप जानते हो सिंपल है भाई, कैप्सिकम एनम टू एन बराबर ट्वेंटी फोर होता है, पोमोग्रेनेट पुनिकी सी फैमिली होती है, पुनिका ग्रेनेटम टू एन बराबर अठारह है ये, ठीक है ना। तो सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट बात है यहाँ पर स्ट्रॉबेरी, कल्टीवेटेड स्ट्रॉबेरी क्या होती है, एलो ऑक्टाप्लोड होती है, मैन मेड हाइब्रिड है, ठीक है, रोजेसी फैमिली के अंदर आता है, इसको याद रखें आप।
अगला है to control mango malformation we apply. अगर आपको मैंगो मॉलफॉर्मेशन को कंट्रोल करना है तो हम क्या करते हैं, तो है ना याद रखना क्या 200 ppm Na का यूज करते हैं। किसका, 200 ppm Na का स्प्रे किया जाता है, याद रखना Na का स्प्रे करते हैं, याद रखना 200 ppm Na का स्प्रे करते हैं। मैंगो मॉलफॉर्मेशन की जो डिस्कवरी है दरभंगा अठारह सौ इक्यानवे, ठीक है, दरभंगा के अंदर की गई थी, है ना। इसकी जो डिस्कवरी है कहाँ की गई थी, याद रखना डिस्कवरी अठारह सौ इक्यानवे में दरभंगा, ठीक है ना, कहाँ पर, तो बिहार दरभंगा भाई, ठीक है, मैरीज नाम के जो साइंटिस्ट हैं इनके द्वारा की गई थी, ठीक है। अब देखो मैंगो मॉलफॉर्मेशन क्या होता है, एक वेजिटेटिव होता है फ्लोरल, ठीक है, इसमें गुच्छा बन जाता है, प्रॉपर फ्लोवरिंग होती नहीं है ड्यू टू लो टेम्परेचर और याद रखना फंगस इन्फेक्शन, इसका जो कारण होता है, ठीक है भाई कोज, तो एक तो होता है लो टेम्परेचर, है ना, एक तो होगा लो टेम्परेचर प्लस फंगल का इन्फेक्शन, है ना, फंगल इन्फेक्शन भी आपको देखने को मिलेगा, ये इसका कारण है, ठीक है। इसका कंट्रोल कैसे करते हैं, तो हमने बात कर ली 200 ppm जो है Na का स्प्रे करेंगे डीब्लोसमिंग। अब इसके लिए रेजिस्टेंट वैरायटी भी लगाते हैं, याद रखना क्या लगाते हैं हम, रेजिस्टेंट वैरायटी, जिससे कौन सी रेजिस्टेंट वैरायटी लाएंगे हम, लगाएंगे इलायची है, बहादुरन है, है ना, मंजीरा है, कौन कौन सी याद रखना, इलायची है, ठीक है ना, बहादुरन है, ठीक है, इलायची है, बहादुरन है, मंजीरा है, ठीक है, अलीफ है, ये जो वैरायटी है ना, अलीफ है, ये जो वैरायटी हम लगाते हैं। इसके लिए एग्जाम में प्रश्न पूछते हैं कि मैंगो मॉलफॉर्मेशन जो होता है उसके लिए हाईली ससेप्टिबल वैरायटी कौन सी है, मैंगो मॉलफॉर्मेशन के लिए हाईली ससेप्टिबल वैरायटी कौन सी होती है। देखो मैंगो मॉलफॉर्मेशन के लिए हाईली ससेप्टिबल वैरायटी है ना, याद रखना highly susceptible variety, highly susceptible variety कौन सी होती है। देखो मैंगो मॉलफॉर्मेशन के लिए हाईली ससेप्टिबल वैरायटी होती है बॉम्बे ग्रीन। कौन सी होती है याद रखना, एक तो होती है बॉम्बे ग्रीन, ठीक है, और एक होती है चूसा। तो बॉम्बे ग्रीन सबसे ज़्यादा होती है, बॉम्बे ग्रीन हाईली ससेप्टिबल होती है, याद रखें, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पर्पज से। अगला है ए, है ना, cold tolerant species of papaya, ठीक है, तो कोल्ड टॉलरेंट जो है याद रखना ये है कैरिका कैंडा मार्केंसिस, ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कोल्ड रेजिस्टेंट कौन सा है, तो कैरिका है ना कैंडा मार्केंसिस जो है। अगला है the citrus rootstock suited for dry land cultivation. देखो ड्राई लैंड कल्टीवेशन के लिए जो है इनमें से कौन सा रूट स्टॉक सुटेबल होता है सिट्रस का, तो इसमें देखो करना खट्टा है, जम्बरी है, तो याद रखना सिट्रस जम्बरी, जो हम रफ लेमन, याद रखना रफ लेमन जो होता है ना, रफ लेमन का ही ये नाम होता है सिट्रस जम्बरी, इसका यूज करते हैं हम। जो करना खट्टा होता है ये हैवी सोइल के लिए सुटेबल है ना, याद रखना किसके लिए, हैवी सोइल, ठीक है, ये हैवी सोइल के लिए सुटेबल होता है। जबकि रंगपुर लाइम होता है, है ना, टॉलरेंट टू ट्रिस्टेजा वायरस, ठीक है, याद रखें टॉलरेंट टू ट्रिस्टेजा वायरस, ट्रिस्टेजा वायरस, ठीक है, ट्रिस्टेजा वायरस के लिए टॉलरेंट है और suitable for heavy and deep soil, suitable for याद रखना heavy and deep soil, heavy and deep soil, clear, heavy and deep soil के लिए सुटेबल होता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न है in cucumber production of male flower, याद रखना male flower can be induce by the application. तो कुकम्बर में मेल फ्लावर हम किसके स्प्रे से हम इंड्यूस कर सकते हैं, तो आंसर है जिब्रेलिन, ठीक है, जिब्रेलिन 2000 है ना, 2000 ppm का स्प्रे। देखो आप याद रखना कुकम्बर में अगर आपसे पूछे मेल फ्लावर, तो मेल फ्लावर याद रखें किस किस से हम है ना इंड्यूस कर सकते हैं, नरपुष्प तो जिब्रेलिक एसिड, ठीक है, सिल्वर नाइट्रेट याद रखेंगे आप, सिल्वर नाइट्रेट और silver thiosulphate, silver thiosulphate, silver thiosulphate का यूज करके, ठीक है। अगर आपसे पूछे फीमेल फ्लावर किससे आएंगे, फीमेल फ्लावर, तो फीमेल फ्लावर आपसे अगर पूछे तो यहाँ पर दो ऑप्शन है, जैसे एथेफोन और ये ऑक्सीजन है ना। फीमेल फ्लावर के लिए ऐसे एन ए आता है, ठीक है, एथ्रिल या एथ्रिल है ना, एथ्रिल एथेफोन एक ही बात है, एन ए एथ्रिल है, ट्रिपल सी है, क्लियर, ऑक्सीजन ये, इससे क्या करते हैं फीमेल फ्लावर लेके इंड्यूस करते हैं। मेल फ्लावर के लिए याद रखना जिब्रेलिक है। अगला प्रश्न है आपके सामने, soil with low base saturation are classified in the order. ऐसी सोइल जिसका बेस सैचुरेशन कम होता है, ठीक है, लगभग 35 से कम रहता है, तो जनरली देखो ऑक्सीसोल अल्टीसोल होती है ना, ऑक्सीसोल अल्टीसोल, अल्टीसोल तो low base saturation forest soil होती है, एक ऑक्सीसोल है जिसमें लेटेराइट सोल आती है। हाँ मोलीसोल ये तो हाई बेस सैचुरेशन वाली होती है, याद रखना इसका बेस सैचुरेशन 50% से ज़्यादा होता है। तो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि ऐसी कौन सी सोल ऑर्डर है जो लो बेस सैचुरेशन है, तो ऑक्सीसोल और अल्टीसोल होते हैं, ठीक है। चलिए अगला है the conversion of complex organic compounds into the simple inorganic. Organic का सिंपल ऑर्गेनिक में कन्वर्ट होना, इसको मिनरलाइजेशन कहते हैं। इसको क्या बोलेंगे, सिंपल मिनरलाइजेशन। भाई ऑर्गेनिक से इनऑर्गेनिक में कन्वर्ट होना, अवेलेबल अनअवेलेबल फॉर्म से अवेलेबल में कन्वर्ट होना, इस जैसे अमोनिया देखो है ना, अमोनिया का पहले एन ओ टू माइनस में कन्वर्ट होना, फिर एन ओ टू माइनस से एन ओ थ्री माइनस, तो ये जो है प्लांट नाइट्रोजन को किस फॉर्म में लेंगे, एन ओ थ्री माइनस फॉर्म में, तो इसे कहते हैं मिनरलाइजेशन। इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, मिनरलाइजेशन कहते हैं। इसका जस्ट उल्टा क्या होगा, ठीक है ना, इमोबिलाइजेशन। इमोबिलाइजेशन क्या होता है कि इनऑर्गेनिक फॉर्म से ऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्ट होना, जिसको हम इमोबिलाइजेशन कहते हैं। तो यहाँ पर मिनरलाइजेशन है। अगला है the lowest unit of soil classification system. The lowest unit of soil classification system is, तो सबसे यूनिट क्या, देखो सॉइल सीरीज, ठीक है, सॉइल क्लासिफिकेशन की सबसे स्मॉलेस्ट कैटेगरी कौन सी होती है, सॉइल सीरीज होती है। इसके बाद सबसे बड़ा होता है ऑर्डर, 12 सॉइल ऑर्डर है। B horizon are layers, B horizon में होता क्या, देखो आपको मालूम है कि सबसे ऊपर आएगी ओ होरिजन, सबसे ऊपर कौन होती है, ओ होरिजन, ओ के बाद ए, ए के बाद बी है ना, बी के बाद सी। अब देखो ओ होरिजन के बाद ऐसे है ना, अब यहाँ पर बारिश होगी तो यहाँ का जो मटेरियल है वो यहाँ आएगा, हाँ है ना, ए का मटेरियल जो है कहाँ आता है, बी में, तो बी को क्या होगा, एक्यूमुलेशन होगा। बी में क्या होता है, maximum accumulation of material से, तो हम बी को क्या बोल सकते हैं, एलुविएशन, हाँ है ना, वॉशिंग इन कहते हैं, क्या कहते हैं इसको? वॉशिंग इन, भाई ऊपर का मटेरियल नीचे आके इकट्ठा होता है। अगला है jam is prepared by, jam jelly होते हैं कि नहीं, ये जो हमारे वैल्यू एडेड प्रोडक्ट हैं, तो जैम बनाते हैं हम फ्रूट पल्प से, याद रखना। जैम किससे बनाते हैं? तो आंसर है फ्रूट पल्प से है, याद रखना, फलों के गूदे के द्वारा, फ्रूट पल्प के द्वारा इसमें शुगर मिलाते हैं। तो इसका जो टीएसएस होता है, जैम का टीएसएस होता है 68.5, इसका जो टीएसएस होता है वो कितना होता है? 68.5, ठीक है, इतना टीएसएस होता है। जबकि जेली हम बनाते हैं क्लियर जो है फ्रूट जूस के द्वारा, ठीक है, जैसे गावा, तो जेली बनाने के लिए सबसे बेस्ट कौन होता है? अमरूद होता है, गावा होता है। तो उसके लिए पैक्टिन कंटेंट जरूरी है। देखो जेली बनाने के लिए पैक्टिन कंटेंट जरूरी होना है, जबकि जैम बनाने के लिए पैक्टिन कंटेंट जरूरी होना नहीं है, ठीक है ना। अगला है the concept of apoplast was first introduce. Apoplast concept सबसे पहले किसने दी? देखो एपोप्लास्ट और सिम्प्लास्ट दो टर्म होती है, ये दोनों मिंच के द्वारा दी गई ना, मुंच के। एपोप्लास्ट सिम्प्लास्ट है ना, एक होता है सिम्प्लास्ट। सिम्प्लास्ट मतलब होता है कि प्लांट के लिविंग पार्ट है ना, लिविंग पाथवे है ना, लिविंग पाथवे को हम कहते हैं, याद रखना, लिविंग पाथवे को क्या कहते हैं? सिम्प्लास्ट। मतलब पादप के जीवित भागों से अगर कोई मटेरियल ट्रांसपोर्ट हो रहा है जीवित भागों से, तो उसे सिम्प्लास्ट कहते हैं। एपोप्लास्ट होता है नॉन लिविंग है ना, एपोप्लास्ट होता है नॉन लिविंग पाथवे, ठीक है, नॉन लिविंग अजीवित। अगर पादप के अजीवित भाग, पादप के अजीवित भाग से अगर कोई मटेरियल ट्रांसपोर्ट हो रहा है तो उसे क्या बोलते हैं? एपोप्लास्ट। तो सर प्लांट में अजीवित भाग कौन सा है? तो प्लांट में अजीवित भाग होता है भाई कौन सा? तो आंसर है अजीवित भाग होता है xylem. Yes, non living part. तो जाइलम से होने वाले ट्रांसपोर्ट को हम कहते हैं एपोप्लास्ट, और फ्लोएम से, फ्लोएम लिविंग होता है तो फ्लोएम से होने वाला जो होता है वो सिम्प्लास्ट होता है। क्लियर? ये दोनों टर्म जो एपोप्लास्ट सिम्प्लास्ट भाई मुंच के द्वारा दी गई थी। अगला प्रश्न आपके सामने है, iron rusty symptoms of rice. Rice की लीव्स होती है उस पर जो आयरन रस्टी सिम्टम्स होते हैं due to Khaira disease. Khaira disease में आयरन रस्टी सिम्टम्स तो due to zinc deficiency. Khaira disease में तो आते हैं जो सिम्टम्स हैं, किसमें आते हैं? खैरा डिजीज। तो खैरा डिजीज के अंदर आपको याद रखना आयरन जो है ना, जिंक डेफिशिएंसी, तो खैरा डिजीज के अंदर आपको आयरन रस्टी सिम्टम्स वहां पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। आयरन डेफिशिएंसी से कुछ होता है, हाँ आयरन की टॉक्सिसिटी से जरूर होता है ना, आयरन की टॉक्सिसिटी से ब्राउनिंग होती है ना, browning in rice, browning in rice, ये तो आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। एच टू एस की डेफिशिएंसी नहीं, एच टू एस की टॉक्सिसिटी से अकोची डिजीज होती है। एच टू एस की जो टॉक्सिसिटी होती है, टॉक्सिसिटी इससे क्या होती है? अकोची डिजीज होती है ना, क्या? अकोची डिजीज। चलिए अगला प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न देखो, which soil order है the highest area in India? तो आंसर है कौन सा? इंसेप्टी सॉइल है ना, इंसेप्टी सॉइल, ठीक है। यंग एम्ब्रोनिक सॉइल, इसके अंदर कौन आती है? With few young embryonic soil, young embryonic soil है ना, young embryonic soil with few diagnostic origin, with few diagnostic origin, डायग्नोस्टिक ओरिजिन, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, इंसेप्टी। इंटीसोल क्या होता है, ठीक है, याद रखना नो होरिजन, है ना, एलुवियल सोइल आती है, नो, है ना, नो होरिजन, इसमें कोई होरिजन आपको देखने को नहीं मिलेगा, एलुवियल सोइल आती है। वर्टिसोल में आप जानती हो क्या आती है, ठीक है, ब्लैक सोइल, है ना, ब्लैक सोइल आती है। चलिए अगला है hydromorphic soil are, hydromorphic soil जो है ये किस प्रोसेस से बनती है। देखो हाइड्रोमॉर्फिक सोइल क्या होती है, hydromorphic soil are evolve by the process of, याद रखना है, ग्लाइजेशन। ग्लाइजेशन क्या होता है, ग्लाई है ना, तो ग्लाइजेशन एक रशियन है ना, ग्ली एक रशियन टर्म होती है, ग्ली एक रशियन वर्ड है, क्या है, एक रशियन वर्ड होता है जिसका मतलब होता है, है ना, इसका मतलब ब्लू, ग्रीन और ग्रे, ठीक है। तो क्या होता है, अगर जमीन में पुअर ड्रेनेज, ठीक है, जैसे सोइल प्रोफाइल है हमारी, ये सोइल प्रोफाइल आपको दिख रही है, ओ है, ए है, बी है और यहाँ पर सी, और ये पेरेंट मटेरियल सी में है ना। तो क्या होता है, सोइल प्रोफाइल में पेरेंट मटेरियल जो है रॉक्स, ये जो पेरेंट मटेरियल होता है कि नहीं, पेरेंट मटेरियल, इस पेरेंट मटेरियल में क्या हो जाए, यहाँ पर पानी भर जाए, क्या हो जाए, पानी, ठीक है, याद रखना ये पूरे में क्या भर जाए, तो सोइल प्रोफाइल में के अंदर पानी भर जाना है ना, अबाउट द पेरेंट मटेरियल, ठीक है, पुअर ड्रेनेज कंडीशन कारण वाटर लॉगिंग कंडीशन डेवलप। यहाँ पर अगर खेत में पानी भर जाता है ना, पानी इस पेरेंट मटेरियल के ऊपर, यहाँ पर भाई पुअर ड्रेनेज कंडीशन है, तो वाटर लॉगिंग कंडीशन क्रिएट हो जाए, कौन सी, वाटर लॉगिंग कंडीशन अगर क्रिएट हो जाती है, वाटर लॉगिंग, उससे जो सोइल डेवलप होती है उसे हम हाइड्रोमॉर्फिक सोइल कहते हैं। मतलब खेत में पानी भरने के कारण जो मिट्टी डेवलप होगी, ठीक है ना, तो उसे क्या बोलते हैं, लोअर होरिजन में पानी भर जाता है, उससे जो सोइल डेवलप होती है उसको हाइड्रोमॉर्फिक सोइल कहते हैं। ये जो प्रोसेस होती है वो ग्लाइजेशन होती है। कैल्सिफिकेशन होता है कैल्शियम कार्बोनेट का सोइल प्रोफाइल के अंदर जो है इकट्ठा होना, उसे हम कैल्सिफिकेशन कहते हैं। यहाँ पर लिखा है सेलिनाइजेशन, सेलिनाइजेशन मतलब होता है सोडियम, एक्सचेंजेबल सोडियम का इकट्ठा होना ना, एक्यूमुलेशन ऑफ, ठीक है, तो एक्सचेंजेबल सोडियम का इकट्ठा होना यहाँ पर, है ना, एक्सचेंजेबल सोडियम का क्या होना, इकट्ठा होना है, इसको मिटा के लिखते हैं, ठीक है, एक्सचेंजेबल सोडियम प्लस का एक्यूमुलेशन होना, ठीक है, याद रखना, उसे हम क्या बोलते हैं, सेलिनाइजेशन। यहाँ पर लिखा अगला सोलोडाइजेशन, रिमूवल होना सोडियम का, रिमूवल ऑफ सोडियम, ये जो इकट्ठा हुआ था ना, इसका removal of exchangeable sodium, exchangeable sodium, इस सोडियम का क्या होना, अलग होना, रिमूव होना, उसको हम कहते हैं सोलोडाइजेशन। और सेलिनाइजेशन का मतलब एक्सचेंजेबल सोडियम का क्या होना, तो आंसर इकट्ठा होना। एक होता है सेलिनाइजेशन, ठीक है ना, सेलिनेशन सिर्फ है ना, सेलिनेशन है ना, सेलिनेशन, देखो ये लिखा है सेलिनेशन, ये लिखा है सेलिनाइजेशन। सेलिनेशन मतलब होता है सोल्यूबल साल्ट का इकट्ठा होना, एक्यूमुलेशन ऑफ सोल्यूबल साल्ट, ठीक है, एक्यूमुलेशन ऑफ सोल्यूबल साल्ट, Flame photometer is use to determination of, flame photometer जो है इसका यूज किसमें किया जाता है, तो flame photometer use determination of याद रखना किसमें, फ्लेम फोटोमीटर का यूज किया जाता है पोटेशियम, हाँ, सोडियम पोटेशियम, याद रखना सोडियम पोटेशियम के डिटर्मिनेशन के लिए, सोडियम पोटेशियम के डिटर्मिनेशन के लिए हम किसका यूज करते हैं, तो फ्लेम फोटोमीटर का यूज करते हैं। जैसे भाई इसकी नाइट्रोजन के लिए तो हम है ना कौन सा जेल्डाल मेथड यूज करते हैं, है ना, या available potassium permanganate method. Total nitrogen अगर आपको निकालना है, टोटल नाइट्रोजन, इसके लिए हम किसका Kjeldahl method, yes Kjeldahl method का यूज करेंगे, यस जेल्डाल मेथड का यूज करते हैं। फास्फोरस के लिए हम कौन सा, दो मेथड होते हैं, ब्रेस नंबर वन और ओल्सन मेथड है ना, तो एक ब्रेस नंबर वन मेथड जो है, एक ओल्सन मेथड होता है ना, ओल्सन मेथड, हम दोनों मेथड का यूज करते हैं, Brace number one Olsen method. जबकि है ना बोरोन के लिए अलग मेथड होते हैं, ठीक है ना। तो जनरली आप एग्जाम में आपसे नाइट्रोजन फास्फोरस पोटेशियम इनका पूछते हैं एनपीके वाले, तो इनका आपको याद रखना है। चलिए, तो आई होप आपको सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे से दोस्तों समझ आए होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। अब डेली आपको रेगुलर क्लासेस इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट MCQ सीरीज मिलती चलेगी, खास करके UPSSSC exam जो है उसको टारगेट करते हुए। तो जो बच्चे UPSSSC की तैयारी कर रहे हैं वो मात्र पाँच सौ निन्यानवे में पूरा कोर्स ले सकते हैं। इसमें पूरा आपका जो एग्रीकल्चर, एनिमल हस्बेंड्री वगैरह सब कुछ आपको कंप्लीट मिलेगा, है ना। एनिमल हस्बेंड्री लेके हिंदी इंग्लिश के अंदर मात्र पाँच सौ निन्यानवे रिकॉर्डेड, इसमें आपको कंप्यूटर के लेक्चर्स भी आपको मिल जाएंगे। तो बहुत ही सस्ता कोर्स है, बहुत ही शानदार कोर्स रहेगा, आपको इससे अच्छा कोर्स कहीं भी नहीं मिल पाएगा। इतने बेहतरीन आपको कंटेंट यहाँ पर जो है कंसेप्ट क्लियर कराएं। अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ABHYAAS AGRI ACADEMY application को ज़रूर डाउनलोड करें, वहाँ पर आपको बहुत सारी फ्री क्लासेस मिलेंगी। और आप हमारे टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन करें। टेलीग्राम को ज्वाइन करने से क्या होगा, तो वहाँ पर जो डेली MCQ प्रैक्टिस कराई जाती है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहेगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।